बच्छाओ, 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 बच्छाओ बच्छाओ, क्रिष्णा, लगता है, दामु और सुदामा के पीछे कोई राक्षस पड़ गया है, क्रिष्णा के रहते कोई राक्षस उसके दोस्तों का कुछ नहीं बिगार सकता, राधा, क्रिष्णा शामु तुम तुम इनके पीछे पड़े हो हाँ कृष्णा इन जूटे बैमानों के पीछे मैं ही पड़ा हूँ लेकिन क्यों शामु चलो कंचे खेलते हैं नहीं सुदामा तुम दोनों ही खेलो मुझे कुछ सवालों के जवाब सोचने है जादा मत सोचो शामु सर दर्ट करेगा वो तो जवाब नहीं सोचूंगा तो भी करेगा तो ऐसा करो हमारे साथ खेल लो उसके बाद तुम्हारे सवालों के जवाब हम दे देगे कैसी रही खूब रही इसमें तो तुम्हारा ही लाब हुआ लाब तो तब होता कृष्णा जब ये मेरे सवालों का जवाब देते पर ये तो भाग आए तो क्या करते इसके अलावा हमारे पस कोई दूसरा चारा भी तो नहीं था तुम्हारे अजीबों करीब सवालों का जवाब कोई नहीं दे सकता कैसे सवाल ये पूछता है कि अगर भगवान है तो साबिक करो अब ये कोई कैसे साबिक करे इसमें क्या मुश्किल है जिस प्रकार बच्चों के माता-पिता होते हैं उसी प्रकार ब्रह्मान को पैदा करने वाले सबसे बड़े पिता हैं जो भगवान कहलाते हैं वो नहीं होते तो हम नहीं होते इसी लिए हमारा होना ही ये साबित करता है कि भगवान है ये तो सही है इसका जवाब तो तुमने दे दिया क्रिश्ना लेकिन बाकी के जवाब भी दो तो जाने आखिर में तुमें भी हमारी तरब भाग नहीं पड़ेगा ऐसा है तो अब कृष्णा ही शामू की सवालों के जवाब देगा क्यूं कृष्णा राधा ने कहा है तो कृष्णा जवाब जरूर देगा चलो शामू शुरू हो जाओ पूछो जो पूछना है तो बताओ शहद मीठा और नमक नमकीन क्यूं होता है शामू हर जीव हर तत्व की अपनी एक प्रकृती होती है उसी हिसाब से शहद जिन फूलों के पराग से बनता है उनमें मिठास होती है इसलिए शहद मीठा होता है इसके विपरित समुंदर में पाये जाने वाले खनीज नमकीन होते हैं इसलिए नमक नमकीन होता है ये भी सही है अच्छा तो बताओ कि खाना खाने के बाद भूख क्यों खत्म हो जाती है ओफो क्या तुम्हारे सवाल खत्म हो गए शामू अभी तो आधे ही सवाल पूरे हुए है क्रिश्ना बताओ जब पानी सबको गीला करके सर्दी खासी जुकाम लगा देता है तो वही पानी खुद दिन रात पानी में ही रहता है तो उस पानी को सर्दी खासी जुकाम क्यों नहीं होता ये इंसान तो अदभुत अदवित्या अकलपनीय है इससे बचने में ही भलाई है चुप क्यों हो कृष्णा, बोलो, जवाब दो मैं जन्म, मरन, कर्म, ज्ञान, विज्ञान, गणित, भुगोल और ब्रह्मान के रहसों का जवाब दे सकता हूं शामू लेकिन तुम्हारे इस सवाल का नहीं नहीं कृष्णा, तुम्हें जवाब देना ही होगा नहीं दूंगा नहीं दूंगा नहीं दूंगा अरे क्रिष्णा रुको तो देखा राधा कहा था ना शामू के सवालों का जवाब कोई नहीं दे सकता राधा तुम भी आजाओ और नहलाओ हमारी गवमाताओं को मेरी और से क्रिष्णा है ना तो क्रिष्णा की और से कौन है क्रिष्णा की और से तुम हो पिर मेरी और से कौन है तुम्हारी और से दामू है दामू की और से सुदामा और सुदामा की और से राधा पर राधा तो बाहर है उसकी और से तो मैं हूना अरे पर क्रिष्णा ये लधी के पानी में सागर जैसा उपान कैसा क्रिष्णा इता देखो प्रिश्णा ये सब क्यों भाग रहे हैं राधा पता करना होगा मेरे पीछे आओ काका ये सब क्या हो रहा है इंसान और जानवर सब ऐसे क्यों भाग रहे हैं विटिया जंगल में एक भयानक राक्षस आ गया है सब को मार रहा है तुम भी जान बचाओ भागो यहां से क्रिश्णा के रहते किसकी इतनी मजाल वही तो क्रिश्णा दो डालो उसे अब राधा ने कहा है तो धोना तो पड़ेगा चलो अरे यह तो चुटनकु है क्रिश्णा इस चुटनकु से कोई कैसे डर सकता है इसे देखकर तो हसी आती है इसे तो हम तीनो ही पढ़क देंगे नहीं नहीं दामू तुम तीनों से चलो रुको रुको उन्हो पटेंगे लेकिन क्रिश्णा ये तो सोच girls अगर इन्होंने सच में दुष्ट राक्षस को मार गिराया तो बहुत मजा आएगा मुझे देखकर तो सब डर कर भाते हैं तुम लोग मरने चले आए हम मरने नहीं मारने आए है ऐसा बोल कर मेरा मजा कुणाते हो आओ, आए उचले क्रिष्णा ये तो बैमानी करने लगा हम तीन ये थीस हो गया लो, करती न करती अब तुम्हारी धुलाई और कुटाई दोन होगी और कौन करेगा ये सब है और क्ली करती तुम्हारी नहीं पर हख हुब पुम्हारी हुब तेखा, भाग गया ना, मुझसे जे अबुका। प्रिश्णा डरता नहीं, बल्कि तुम जैसो को डराता है। रही को हो गया। पाताल में उसकी माताजी बोजन पर उसका इंतजार कर रही थी।